अस्सलाम वालेकुम, Open Mic Cafe में मैं हूं आपकी host Dr Arooba. Viewers, during the past few days sugar scandal बहुत लाइमलाइट पे रहा है और इससे रिलेटेड एक रिपोर्ट भी आ चुकी है। इसी पर बात करने के लिए आज हमने अपने शो में डमी म्यूजियम से बुला रखा है एक शुगर मिल ओनर को, एक किसान को जिनको ये बाकायदा लूटते हैं और उनके साथ साथ वो मिडल मैन जिसकी हेल्प से ये सारा माफिया चलता है। आइए इनसे गपशप करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम।
ਆ ਸ਼ੁਕਰ ਆ ਸਾਡੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ, ਸੰਦ ਲੁੱਟ ਲੁੱਟ ਖਾਂਦਾ ਆ।
अच्छा, मिल ओनर ये है या वो है?
मैं जनाब मैं
सर मैं तो विक्टिम हूँ।
तुम कैसे विक्टिम हो?
मैं ही तो सारी चीजें खरीदता हूँ और महंगी हो जाती हैं।
ਉਹ ਝੂਠ ਬੋਲਣ ਦਿਆ, ਇਹ ਵਿਚੋਲਾ ਤੇ ਇਹਦੀ ਦਲਾਲੀ ਕਰਦਾ।
आहा।
ਮੈਂ ਇਸ ਕਰ ਗੱਲ ਕੱਢਣ ਡਿਆ।
अच्छा, इसको मिडल मैन कहते हैं। ये जो लफ्ज दलाली है ना।
ਚਲੋ ਜੀ ਮਿਡਲ ਮੈਨ ਕਰ ਲਓ।
हाँ,
ਮਿਡਲ ਮੈਲ ਨਹੀਂ, ਮਿਡਲ ਮੈਨ।
ਓਏ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਦੁੱਖ ਦੱਸ ਲੈਂਦੇ ਯਾਰ। ਦੇਖੋ ਆਫਤਾਬ ਸਾਹਿਬ, ਦਵਾਈਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਮਹਿੰਗੀਆਂ।
हाँ जी,
ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਅਸੀਂ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੇ ਆ ਉੱਥੇ।
मेरी हमदर्दी है आपके साथ यार।
बिल्कुल।
मैं तो बहुत ही अफसरदा हूँ आपकी वजह से। जितना एक्सप्लॉइट हमारा किसान हो रहा है ना इस मुल्क में, और इस मुल्क के इसकी मईशत और सियासत के हालात जो बिगड़ते जा रहे हैं ना, मुझे लगता है किसान की हाल लग गई है।
बिल्कुल,
ਉਹ ਭਰ ਭਰ ਟਰਾਲੀਆਂ ਲਿਆਈ ਦੀਆਂ ਉੱਥੇ, ਅੱਗੋਂ ਰੇਟ ਹੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ।
ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਡੀ ਇਕਨੋਮੀ ਸਾਡੇ ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਰੀੜ੍ਹ ਦੀ ਹੱਡੀ ਆ।
ਇਹ ਕਬਾਬ 'ਚ ਹੱਡੀ ਆ।
ਓਏ ਹੁਣ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਬਕਵਾਸ ਬੰਦ ਕਰ।
यार उन्हें भी बात करने देना, आज उन्हें इसीलिए बुलाया है।
ਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਯਾਰ?
आप भी बात करेंगे, पहले आज वो करेगा।
ਆ ਵੇਖਿਆ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਹੋਏਗੀ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਦਿੰਦੇ।
क्या वजह क्या है?
ਉਹ ਜਨਾਬ ਸਾਰੀ ਪੁਲਿਸ ਇਹਨਾਂ ਦੀ, ਇਹ ਡੀਪੀਓ ਲਵਾਉਂਦਾ ਹੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ। ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਗੰਨਾ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਅਗਵਾ ਕਰਕੇ ਲੈ ਆਓ।
ਹਾਏ।
ਉੱਥੇ ਹੀ ਗੰਨੇ ਤੇ ਅੱਜ ਛਾਪਾ ਮਾਰਦੇ ਆ ਜਿਵੇਂ ਦੇਸੀ ਸ਼ਰਾਬ ਬਣਨ ਡਈ ਹੈ।
फिर ऐसा क्यों होता है?
पॉलिटिक्स, क्योंकि एक शुगर मिल जो है ना वो दो एमएनए की सीट है और चार एमपीए की सीट है। उसकी वजह से ये लोग जो हैं फिरौन बने हुए हैं।
तो आफ्ताब साहब, हुकूमत क्या कर रही है?
हुकूमत वही कुछ कर रही है जो हमने एजुकेशन के हवाले से डिस्कस किया था। भाई इनकी इजारादारी है, शुगर की रिप्रेजेंटेशन है आपकी हर सियासी जमात में, कोई इससे मुबर्रा नहीं है। पीएमएलएन, पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ और काफ लीग, ये सब के सब शुगर याफ्ता हैं। और सच पूछें तो मुझे प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का मतलब समझ में आता है कि हर एक की प्रोपोर्शन है इस हुकूमत में।
तो सर किसान बॉयकॉट करने या स्ट्राइक करने की पोजीशन में नहीं होते?
सबसिस्टेंस लेवल, कार्ल मार्क्स ऐसे नहीं रोता रहा, इनके पास होता ही इतना कुछ है, ये रोते हैं चिल्लाते हैं, जब इंतहा क्रॉस होने लगती है तो फिर ये माफिया इकट्ठे होके बैठता है और इन्हें कहता है ये दो तीन अच्छी बेट्स हैं, ये बेट्स इन्हें दो, और फिर इकबाल कहता है कि फिर सुला देती है उसको हुक्मरान की साहिरी। ये हुक्मरान की साहिरी उसको सुला देती है।
ਹਾਏ ਹਾਏ।
ये बेचारा शक्ल से आपको ऐसा लगता है।
अच्छा
और बाद में सारा नज़ला हम जैसे लोगों पे गिरता है, आप तो जानते हैं। हम कहाँ जाएं अपने बच्चों को लेकर।
ये बच्चों की बात कर रहा है, ये करोड़पति है, इसमें और शुगर मिल ओनर में इतना ही फर्क है।
तो सर क्या इनका भी मार्जिन बहुत बड़ा होता है?
ਹਾਂਜੀ।
जी मार्जिन की सुन लें।
आपने चारों सियासी जमातों का जिक्र किया, इसमें तहरीक इंसाफ का रोल जो है ख़ास तौर पर समझने की ज़रूरत है कि आप देखिए कि तहरीक इंसाफ में जब 2011 से पहले sugar mafia, sugar mill owners दाखिल नहीं हुए थे, उसके बाद जब दाखिल होने के बाद इस जमात का करेक्टर आप देखिए कि आज भी 2012 में वो शीरीं मज़ारी का इस्तीफ़ा याद किया जाता है। जब इमरान खान साहब ने जहांगीर तरीन का तैयारा इस्तेमाल करना शुरू किया था तो शीरीं मज़ारी ने इस्तीफ़ा देकर ट्वीट किया था कि अब पीटीआई मनी का हवाले हो चुकी है, पीटीआई में मनी गालिब आ चुकी है। ये नून लीग की तरफ इशारा किया आपने पीपल्स पार्टी का, ये तो पुराने इस मामले के शिकारी है ना, लेकिन जब पीटीआई के अंदर ये शुगर माफिया आया है तो पीटीआई की पॉलिटिक्स नजरियाती नहीं रही बल्कि प्रैग्मेटिज्म का शिकार हो गई।
ये हर तहरीक के साथ होता है। यहाँ पर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ भी यही हुआ था, इमरान खान के साथ भी यही हुआ। सिर्फ फ़र्क अब यह है कि इसने ये सोचा है कि अब इनको मैंने ख़त्म करना है, यही मेरी सैल्वेशन है, मेरी अगर वापसी है अवाम में और मेरी मकबूलियत दोबारा आनी है तो इसी से आएगी, जब तक इनको ख़त्म नहीं करेंगे नहीं आ सकती।
अब एक जगह पे मैंने ये भी पढ़ा है कि इमरान खान ने तोहफे में मिलने वाली गाड़ी जहांगीर तरीन को वापस कर दी है। अब वो बुलेट प्रूफ गाड़ी थी लोगों ने अब पूछना शुरू कर दिया है डेप्रिसिएशन दी है।
जी।
फिर लोगों ने यह भी पूछना शुरू कर दिया कि वो जो वोट उठा के लाता था जहांगीर तरीन, आज़ाद उम्मीदवारों को काबू
हाँ,
जी जी।
करता था, हालांकि लोगों को नहीं पता कि आज़ाद उम्मीदवारों को जहांगीर तरीन काबू करने का अहल ही नहीं था।
तो सर वो क्या था?
जस्ट अ ट्रांसपोर्टर।
तो सर काबू कौन करता था?
ये अब आपको पता होना चाहिए कौन काबू कर सकता है।
ਉਹ ਦੱਸੋ ਨਾ, ਹੁਣ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤਾਂ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕੋਈ।
फिर लोग एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, चलें ये कह लें।
एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट
और फिर लोगों ने ये तक कहना शुरू कर दिया है कि जो जो खर्चा आज तक एटीएम से करवाया गया है सूद के साथ इमरान खान वापस करे।
हम्म।
अच्छा, ये भी सर बड़ा क्राइम है कि 70 से ज़्यादा शुगर मिल्स हैं और ये तमाम शुगर मिल ओनर्स ऐसे हैं कि जो पहले से ही अरबपति हैं, इसके बावजूद ये रियासत से सब्सिडी लेते हैं शुगर बनाने के नाम।
अच्छा जी, होता क्या रहा है? ये जो रिपोर्ट आई है जो फोरेंसिक्स क्या कहते हैं?
जी, फोरेंसिक्स जो है ना वो ये एक तो सवाल ये था कि जी सब्सिडी क्यों दी गई और कीमत क्यों बढ़ी। सारी बात शुरू हुई थी कीमत बढ़ने से कि कीमत इतनी क्यों बढ़ी। उस पर इमरान खान ने पहले तो आवाम से माफ़ी मांगी और उसने कहा कि मैं अब इसकी पूरी इन्वेस्टिगेशन कराऊंगा। तो पहली इन्वेस्टिगेशन जो हुई और बहुत ही स्ट्रॉन्ग कमीशन बना जिसने वो सारी इन्वेस्टिगेशन की वाजिद ज़िया की सरबराही में।
पहली रिपोर्ट जब आई, जो मार्च में जब रिपोर्ट आई, तो उसमें कुछ चीज़ों का निशानदेही की जा चुकी थी, लेकिन रिक्वायरमेंट थी कि इससे ज़्यादा जो है ना डीपर देखा जाए, तब फोरेंसिक हुआ उसका। दो तीन चीज़ें जो उसमें नुमाया आई हैं। एक तो ये था सवाल था कि जी सब्सिडी का, सब्सिडी पहले भी दी जा रही थी, लेकिन बड़े सवालात जो थे वो ये था कि इनसे जो गन्ना ख़रीदा जाता है वो किस कीमत पे ख़रीदा गया।
हम्म।
पता ये चला है कि वो बहुत कम कीमत पे ख़रीदा जा रहा था और रिपोर्ट किया जा रहा था महंगी कीमत, और किसान बेचारे कुछ कह भी नहीं सकते थे, उन्होंने तो बेचना ही था। उसके बाद जो है जो उनकी कीमत थी चीनी बनाने की, वो भी गलत रिपोर्ट हो रही थी और वो एक्सेप्ट की जा रही थी। जो शुगर एडवाइजरी बोर्ड था वो एक्सेप्ट भी कर रहा था कि किस कीमत पे चीनी बन रही है, वहाँ पे भी घपला था।
ये जो ट्रकों वाला मामला था कि 20-20 टन का ट्रक,
अच्छा, हाँ, वो जो एक्सपोर्ट के लिए जो इन्होंने रिपोर्ट किया कि जी हमने एक अशारिया एक मिलियन टन जो है एक्सपोर्ट कर दी है, उसमें सवाल ये था कि क्या वो वाकई एक्सपोर्ट हुई है या लोकल मार्केट में जो हमारे भाई बैठे हुए हैं जो सट्टा करते हैं,
जी।
वो परे बैठा हुआ है जो अपने आप को बड़ा मासूम करार दे रहा है और विक्टिम कह रहा है, अकबरी मंडी पर राज है इसका।
हाँ,
मेरा अकबरी मंडी पे तो राज नहीं है।
ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਮੰਡੀ ਤੇ ਹੋਣਾ।
अरे बदतमीजी कर रहे हैं, हटा लो, मैं रोल च हैगा वा।
ਉਹ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕਰ।
मैं आपको यही तो कह रहा हूँ।
देखा ना। अच्छा जी, वो बात हो रही थी टनेज की,
जी, उसमें जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ थी, क्योंकि ये चेक करना था कि ये वाकई अफ़गानिस्तान चीनी गई है या यहीं बिकी है, उसमें पता चला कि जो उन्होंने बताया था कि जी एक ट्रक में जो उन्होंने दिखाया था अपने कागजात में अस्सी टन एक ट्रक में जा रहा है।
जी। जी।
जब वो ट्रक को चेक किया गया, इस रिपोर्ट इस कमीशन ने ट्रक तक चेक किया कि उसकी कैपेसिटी क्या थी, तो पता चला वो बीस टन से ज़्यादा ले जा ही नहीं सकता था।
ओके।
इस किस्म के घपले हैं।
और मुझे पता है क्या वाउचर्स याद आ रहे हैं
जी।
हम्म
ये खानापुरी के लिए क्लरिकल ब्लंडर्स करप्ट आदमी हमेशा करते रहे।
जी।
हम्म
एक बड़ी मशहूर शख्सियत, साबिक चीफ जस्टिस, उनके साहबजादे से मंसूब है ये बात कि ऐसे ऐसे वाउचर्स उन्होंने पेट्रोल के जमा करवाए हुए थे, जिसको पर्चियां कहते हैं।
जी।
उन पेट्रोल पंप से मुबैना तौर पे लाखों रुपए का मंथली पेट्रोल खरीदा जाता था, जो सिर्फ सीएनजी पंप्स हैं,
ਓਏ ਹੋਏ।
ओह गॉड।
वहां पेट्रोल नाम की कोई चीज ही नहीं है।
तो इतनी कॉमन सेंस नहीं होती इन लोगों में।
जब करप्शन हो रही होती है ना, तो वो समझते हैं कि सारी कायनात नाबीना है, गूंगे बहरे और स्टूपिड है, इसलिए कि वो पीछे से गुजर के आ चुके होते हैं ना कि जी ਇੱਥੋਂ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਫੜਿਆ ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਕੌਣ ਫੜੇਗਾ।
हम्म
उन्हें ये नहीं पता कि आप मर्डर से बच गए हैं और 16 साल गायब रहे हैं, लेकिन लाइट जंप करने पे पकड़े गए, थंब इंप्रेशंस पे आके आपको धर लिया गया।
हम्म। ये वाकया कहाँ का है सर?
ये सैन फ्रांसिस्को की एक औरत जिसने फ्लोरिडा में मर्डर्स किए थे, सीरियल किलर थी,
जी।
हम्म
ओह।
और 16 साल गायब, उसका पता ही नहीं। वो समझते थे मर गई है किसी मुकाबले में या गैंगस्टर्स ने मार दिया।
तो सर उसकी कोई आईडी वगैरह नहीं थी?
वो अपना थंब इंप्रेशन कहीं देती नहीं थी, लेकिन बदकिस्मती देखें उसने इतने साल गुजर गए जब,
जाहिर है।
जी।
तो लाइट जंप कर रही थी इन सैन फ्रांसिस्को, उसने पकड़ा कॉप ने, उसने कहा जी आपका चालान तो होगा।
हम्म।
तो कहने लगी कि मेरा चालान कर लो, मुझे बड़ी जल्दी है, जैसे आजकल एक और बड़ी वायरल हुई है कि बड़ी जल्दी वाला सीन।
जी।
तो उसको शक हुआ, उसने कहा जी मैंने अपना ड्यू प्रोसेस करना है। उसमें किया तो उसने गन निकाल ली, उसने कहा जनाब आप अपने हाथ स्टीयरिंग पे रखें।
ਆਜੋ ਖਾਲਾ ਜੀ ਫੜੇ ਗਏ।
अच्छा सर, ये शुगर माफिया ने पाकिस्तान के एग्रीकल्चर के साथ भी एक बहुत बड़ा क्राइम किया है।
At the cost of cotton.
Cotton belt जो हमारी थी साउथ पंजाब की और अपर सिंध के इलाके की, ये पूरा का पूरा इलाका कपास पैदा करता था कितनी सदियों से।
क्या पूछते हैं? ये दिल जलाने की बात करते हो।
ये सारा उन्होंने कॉटन बेल्ट आप कहने तबाह करके उसको गन्ने की तरफ लगाया और वहां अपनी शुगर मिल मुंतकिल की गई। ये साबका हुकूमत के दौर में गन्ने के लिए
ये सारा कुछ पिछले तीस साल में हुआ।
जी हाँ।
ठीक है, जब से आपकी डेमोक्रेसी की रेस्टोरेशन हुई,
रेस्टोरेशन उसके बाद से ज़्यादा हुई।
दूसरा, ये सिर्फ शुगर वाले नहीं है, यही है आईपीपीज में भी,
ट्रांसपोर्ट में यही है, हेल्थ में यही है। अभी कल रोना रो रहे थे हम।
तो सर इसके जिम्मेदार कौन है?
दो मेजर कल्प्रिट्स हैं।
तो कौन?
एक ये बैठा हुआ है और दूसरी रेगुलेटरी अथॉरिटी यानी गवर्नमेंट।
जी,
ਦੇਖੋ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, चीनी की वजह से ਤੁਹਾਡਾ मुल्क चल रहा है। हम जैसे लोगों की वजह से दिन रात एक करते हैं, चीनी बनाते हैं। और ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੀਨੀ ਬਣਾਉਣਾ ਕਿੱਡਾ ਔਖਾ ਕੰਮ ਹੈ।
आपको ये दिन रात किस चीज़ में करते हैं? डबल खाते रखने में। दो दो खाते निकले हैं जो फोरेंसिक रिपोर्ट हुई है। अभी सिर्फ नौ मिलों की फोरेंसिक हुई है, अभी बाकियों की होनी है। सिर्फ नौ की हुई है और सौ अरब रुपए की सालाना ये एक्स्ट्रा जो है ना इनकम ले रहे हैं।
ਮੈਂ ਤੇ ਕਹਿਣਾ ਛੱਡੋ ਸ਼ੋ, ਗੰਨੇ ਗੁੰਨੇ ਬੀਜੋ, ਐਡਾ बेहतरीन काम है, यकीन करो।
वो बेचारा बीज के खुश हो रहा है ना।
वो तो बेवकूफ आदमी है।
ਬੇਵਕੂਫ ਕੀ, ਮੈਂ ਗੰਨੇ ਪੁੱਠੇ ਬੀਜਣਾ।
अच्छा जी, क्या करें, गन्ने की काश्त बंद कर दें?
कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा।
अगर ये आज इंपोर्ट करना शुरू, मैं मैं यूक्रेन से आपको आटा लेकर देता हूँ, मैं आपको क्यूबा से शुगर लेकर देता हूँ, इनकी बदमाशी एक मिनट में खत्म हो जाए।
बिल्कुल सस्ता मिलेगा। सस्ती मिलेगी।
सर इनको नकेल डालने का एक ही तरीका है कि अगर सियासत को सरमाए से सर अलग कर दिया जाए, क्योंकि सर पाकिस्तान में हुकूमत बनाने के लिए, इक़्तिदार हासिल करने के लिए ऐसे माफियाज की पूरी तरह खिदमत चाहिए होती है।
इस तरह की हुकूमत नहीं चाहिए, इस तरह की जमहूरियत हमें नहीं चाहिए। ये बार बार ओलिगार्की का जिक्र करते हैं FSJ.
सर लोग हमसे किताबें पूछते रहते हैं, ओलिगार्की के बारे में कहाँ से पढ़ें?
एक किताब तो है वाई नेशंस फेल, डेरेन आसिमोग्लू की किताब है। उसने बहुत अच्छी तरह बताया कि extractive politics, elite capture, compromised institutions से क्या होता है। डेमोक्रेसी जो है वो ओलिगार्की में तब्दील हो जाती है। इसी तरह एरिस्टोटल,
एरिस्टोटल ने तो आपको तीन कैटेगरीज बताई हैं। एक कैटेगरी है, एक उसकी डिस्टॉर्शन है।
फिर अगली है, फिर उसकी डिस्टॉर्शन है। ये डेमोक्रेसी की डिस्टॉर्शन
है।
ओके।
और मैं इस पे रिकमेंड करूंगा आपको खालिद बिन सईद की किताब पॉलिटिक्स इन पाकिस्तान। ये बड़ी लाजवाब किताब है, ज़रूर खुद भी पढ़िए और अपने व्यूअर्स को भी बताया कीजिए।
ਇਹ ਤੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਮੁਲਕ ਠੀਕ ਹੋ ਜੂ।
नहीं भाई, आपसे मुतल्लिक नहीं है।
ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਮੁਤਲਕ ਕੀ ਆ?
यार एक तो तुम खुदगर्ज इतने हो, जब वोट दे रहे होते हो उस वक्त नहीं सोचते?
ये सोचते हैं वोट डालते हुए मेरे बेटे को नौकरी दिलवा दो।
जी।
थाने कचहरी की सियासत, थाने कचहरी से कौन बचाएगा?
थाने कचहरी
ਵੈਸੇ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ 'ਚ ਬੜਾ ਵਜ਼ਨ ਹੈ, ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਉੱਡਦਾ ਕਾਂ ਫੜ ਲੈਂਦਾ।
ਆਪ ਸਾਹਿਬ ਜੁੱਤੀ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਪਾਈ ਆ, ਚੁੱਕਣ ਨੂੰ ਦਿਲ ਕਰਦਾ।
ਇਹ ਗਰੀਬ ਕਿਸਾਨ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮਨਹੂਸ ਚੋਰ ਵੀ ਹੈ। ਇਹ ਖਾਤੂਨ ਕੌਣ ਨੇ, ਜ਼ਰਾ ਤਾਰੁਫ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਇਆ ਤੁਸੀਂ?
ਇਹ ਹੋਸਟ ਆ ਸ਼ੋਅ ਦੀ, ਇਹ ਹੀ ਚਲਾਉਂਦੀ ਸ਼ੋਅ, ਉਹ ਭਾਈ ਵੈਸੇ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ ਇੱਥੇ।
ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਖੰਡ ਦਾ ਚੀਤਾ ਹੁੰਦਾ।
क्या कहने नयाब,
आप मेरा नाम कैसे जानते हैं?
मैं शो देखता हूँ ये रेगुलर आपका, आप बहुत लाइक बच्ची हैं।
Thank you जी।
और मुझे आपका वो चाचा जहर से भी बुरा लगता है, बड़ा हुआ कुकियर का मुंह है।
ਉਹ ਤੂੰ ਫੁੱਫੀ ਵਿਆਹਣੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ।
अच्छा जी, अब इनका करना क्या है?
हमने क्या करना है जी, हुकूमत करेगी इनका।
और मैं समझता हूँ हैट्स ऑफ टू शहजाद अकबर,
या बिल्कुल एब्सोल्युटली,
जिसकी टीम ने क्या शानदार, मैं दावे से कहता हूं कि इमरान, और मैं एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा पहले भी कह चुका हूं कि इमरान खान का नाम रोशन करने वाले ये जो आपके प्लेयर्स होते हैं ना, बड़े शानदार लोग और भी हैं टीम में।
जी,
ये Shahryar Afridi is very good एक दो फेलियर्स ऑलमोस्ट हर एक के होते हैं।
जी। सर उनका कौन सा फेलियर था?
ये राना सनाउल्लाह, ये केस जो है ये कच्चा पक्का केस था, it shouldn't have been done और at least not this way.
राना सनाउल्लाह।
Sir इसके अलावा टीम के अच्छे लोग और कौन कौन से हैं?
टीम में और बथेरे लोग हैं, सरे फहरिस्त तो मैं समझता हूँ हरफे आखिर ये शहजाद अकबर है। अगर आपने डिलीवरी लेनी, फिर शाह महमूद कुरैशी डिलीवर बहुत अच्छा कर रहे हैं, बेहतरीन। शाह महमूद कुरैशी फॉरेन फ्रंट पे अगर आप देखें ना, पहली दफ़ा मुझे अफसोस होता है उनके सूबाई सीट हारने का।
जी,
काश वो जीत जाते, पंजाब की सूरत हाल वखरी होती। अच्छा जी, आपको बुनियादी तौर पे शिकायत इनसे है?
ਉਹ ਇਹ ਤੇ ਹੈਗਾ ਹੀ ਹੈਗਾ ਵਾ, ਇਹ ਇਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਚਵਲ ਆ।
ਲੋ ਇਹ ਚਵਲ ਚਵਲ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਹੈਗਾ, ਮੈਂ ਪੁੱਠੇ ਹੱਥੀ ਮਾਰਾਂਗਾ।
और तमीज करो।
ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖਣਾ ਸਿਆਣਾ ਬੰਦਾ ਜੋ ਵੀ
अच्छा बक बक ना करो, वो बात जो कर रहे हैं बर्दाश्त करो सारा कुछ।
बर्दाश्त कर।
ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹਿਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਚੱਲਾਂ।
नहीं नहीं, आप बाहर ना जाए, एक सेकंड भाईजान, आप उधर आ जाए, उधर आ जाए, आप इधर बैठ जाए।
ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਬੰਦੇ ਲੈਵਲ ਦੇ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਬਿਠਾਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ।
अगर लेवल जानना चाहते हो ना तो इसका लेवल कई गुना बढ़कर है तुमसे।
अच्छा FSJ, आपका क्या ख्याल है, इनकी सजा क्या होनी चाहिए?
कड़ी से कड़ी सजा होनी चाहिए।
वो मिले तो सही, चाहे थोड़ी मिले। यहाँ पे ट्रेजेडी है कि सजा मिलती नहीं है।
सर इनके साथ वैसे वो सलूक होना चाहिए जो स्टालिन ने किया था रशिया में।
आहा,
ਪੀਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ। ਆਹਾ,
तुम जैसों का डंडा पीर और सबसे आला डंडा पीर स्टालिन ही था।
ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਸਟਾਲਿਨ ਨੇ? ਕੀ ਕੀਤਾ?
ਛੱਡ ਦੇ, ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਬੇਟਾ ਦੋਵੇਂ ਲੱਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਬੰਨ ਕੇ ਨਾ, ਦੋਵੇਂ ਰੱਸੀਆਂ ਪਾ ਕੇ, ਇੱਕ ਟਰੈਕਟਰ ਇੱਧਰ ਤੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਇਆ ਵਿੱਚੋਂ ਕੈਂਚੀ ਜੀ ਬਣਾ ਕੇ।
ਅੱਛਾ,
ਬੰਦਾ ਇੰਜ ਹੁੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਲੱਠਾ ਪਾਟਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਚਰ।
अच्छा, अभी भी इनमें कोई दम है, इनके पास इतना पैसा है, अभी मरहले आने हैं, इन्वेस्टिगेशन होनी है, एफ आई ए ने करनी है, एंटी करप्शन ने करनी है, नैब ने करनी है, फिर जुडिशरी के पास जाना है, जुडिशरी का भी बहुत बड़ा टेस्ट होगा।
इस दौरान ये चमत्कार दिखा देंगे पैसे का,
क्योंकि सर इतने लूप होल्स हैं हमारे सिस्टम में, कहीं ना कहीं से ये बच जाएंगे।
आप देख लीजिएगा।
ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਬੁਲਬੁਲੇ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ।
ਔਰ ਇਹ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪ ਪਕਾਨੇ ਫੈਲਾ ਕੇ ਦਿੰਦਾ, ਬੇਟਾ ਛੋੜੋ ਗੈਸ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ, ਮੂੰਹ ਵਾਲੇ। ਔਰ ਮਜ਼ੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਪਕਾਨਾ ਉੱਡ ਕੇ ਛੱਤ ਨਾਲ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਵਾ।
वो क्या गैस की वजह?
ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਇਹਦੇ ਖੌਫ ਨਾਲ।
ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਸੁੱਤੇ ਮੈਂ ਲੱਤ ਨਾਲ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਵੀ ਖੋਲ ਦਿੰਦਾ।
ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ, ਬੱਚਾ ਬਾਹਰ ਜਾਵੇ ਉਹਨੂੰ ਅੰਦਰ ਲੈ ਆਉਂਦਾ, ਚੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਇਹਦਾ ਕੱਦ ਰੋਜ਼ ਤਿੰਨ ਸੂਤਰ ਵੱਧਦਾ, ਰੋਜ਼ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੰਜੀ ਵੱਡੀ ਕਰਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ।
लेकिन आप लोगों के असासे जिस तरह बढ़ते हैं ना, वो किसी को समझ नहीं आता।
वाह वाह वाह,
ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਤੁਹਾਡੀ ਅਕਲ ਤੇ ਹੈਰਾਨ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਸਮਝ ਆਉਣੀ।
इसलिए कि असासे मल्टीप्लाई होते हैं। चलो उसका तो तीन इंच तीन सूतर तीन गिरा बढ़ता है ना, तुम्हारा तो फाइनेंशियली कहां से कहां पहुंच रहा है।
नहीं सर, ये आप हर शुगर मिल ओनर को देखिए, अक्सरियत को देख लें जो सत्तर से ज्यादा हैं, इनको देख लें, तीस साल पहले इनका लिविंग स्टैंडर्ड क्या था,
अब क्या
हाँ,
इनके असासे क्या थे, इनके पास क्या एसेट्स थे, और फिर देखें किस ड्रामाई अंदाज से तब्दीली आई।
आप ज्यादा दूर ना जाएं, हमारे दो दोस्त हैं, सिर्फ उन्हें देख लें।
कई मिसालें ऐसी हैं, हुमायूं अख्तर साहब की मिसाल आप ले लीजिए, आप जहांगीर तरीन की मिसाल ले लीजिए।
जहांगीर तरीन तो बैंकर था,
बैंकर और छोटा सा काश्तकार।
हाँ जी।
और हमें यह बात भी याद रखनी चाहिए FSJ साहब, आप थोड़ी देर पहले कह रहे थे कि जमहूरी दौर आया तो ये करप्शन में इजाफा हुआ। जहांगीर तरीन जैसे लोगों का जो ये माशी अचानक असासे बढ़े, मुशर्रफ दौर में जब उन लोगों ने मुस्लिम लीग काफ ज्वाइन की तो उस वक्त उनके असासों में इजाफा हुआ।
मैं उनको
तो यहाँ हम यही कहेंगे कि फौजी अदवार भी और सिविल अदवार में भी, दोनों अदवार में ऐसे लोगों की असासे बढ़े होते।
तो सर हुमायूं अख्तर का भी तो फौजी दौर ही था।
बिल्कुल फौजी दौर था।
इनके पास एक फॉक्स वैगन होती थी हुमायूं अख्तर साहब के पास।
ਅੱਛਾ, ਇਹ ਜੋ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਮੰਗੇ ਨਾ, ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਫੇਰ ਪੁੱਛਦਾ ਹੁੰਦਾ ਭੈਣ ਕੀ।
वैसे अरूबा जी आपको बात नहीं कर रही डॉक्टर साहब।
ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਜਾਦੂਗਰ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਸਟਿੱਕਾਂ ਫੜਾ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਜੀ ਇਹਨੇ ਸਰ ਚੌਥੀ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਕਿੰਨਾ ਅਰਸਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਿਆਸਤਦਾਨਾਂ ਦੇ ਮਗਰ ਪਏ ਹੋ, ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਮਗਰ ਪਏ ਹੋ। ਹੁਣ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰੋ, ਸ਼ੋਰੂਮ ਬਣਾਓ ਗੱਡੀਆਂ ਦਾ, ਉੱਥੇ ਮਜ਼ਾ ਲਵੋ, ਛੱਡੋ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਜਾਨ ਛੱਡ ਦਿਓ ਸਾਡੀ।
शोरूम बनाओ गड्डियां
ਗੱਡੀਆਂ ਦਾ।
ये इसने आपको हिंट दी है, हिंट है हाँ।
इसने मुझे ऑफर की है और ये इसके ईमा पर कर रहा है।
ਮੈਂ ਆਪ ਆਫਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਥੱਥਾ ਕਮਾਲ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਯਾਰ।
ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਕੰਮ ਹੈ ਹੁਣ ਅਖਬਾਰ ਦੇ ਸ਼ੋਬਿਜ਼ ਵਾਲਾ ਪੇਜ ਵੇਖ ਕੇ ਤਾਂ ਸੌਂ ਜਿਆ ਕਰੋ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ, ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਅਖਬਾਰ 'ਚ, ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੜ੍ਹਨ ਲਈ ਨਹੀਂ ਵੀ ਲਾਈ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦੇ।
ਉਹ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਪੜਾਕੂ ਤਾਬਨ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਤਾਬਨ ਕਿਹਦਾ ਕਿਹਦਾ।
ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਯਾਦ ਕਰਾਉਂਦੇ, तुम्हें ਪਤਾ ਹੈ ਆਫਤਾਬ ਇਹ ਹੁਆ ਥਾ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਪਿਛਲੇ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਇਕੱਠੇ ਕਰਦੇ ਰਹੇ।
ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਯਾਮੇ ਜਾਹਿਲੀਅਤ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ।
ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੁਨਹਿਰੀ ਹੋਇਆ।
ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਾਹਿਬ ਵਰਗੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਹੀ ਯਾਦ ਖਲੋਤਾ ਹੁੰਦਾ।
ਇਹ ਜਾਂ ਕਿੱਕ ਮਾਰ ਕੇ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦਾ ਡਰਮ।
ये सब माशाल्लाह आपको हीरो होना चाहिए। ਇਹਨੇ ਬੋਲ ਬੋਲ ਕੇ ਹੀਰੋ ਨੂੰ ਪਾਗਲ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਇਹਦੇ ਖੌਫ ਤੇ ਹੀਰੋ ਨੇ ਦੂਜੀ ਫਿਲਮ ਤੇ ਘੋੜੇ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਦੌੜ ਜਾਣਾ।
व्यूअर्स, अब चलते हैं अली अवैस की तरफ फोक सॉन्ग के लिए। जी।
याद पिया की आए हैं, याद पिया की आए हैं, ये दुख सहा ना जाए है राम, याद पिया की आए, याद पिया की आए। बैरी कोयलिया कूक सुनाए, बैरी कोयलिया बैरी कोयलिया कूक सुनाए, मुझ बिरहन का जियारा जलाए, दूरी खाना जाए है राम, याद पिया की आए आए, याद पिया की आए है राम।
वाह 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 वाह।